जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, शनि की गणना सबसे ताकतवर ग्रह और क्रूर ग्रहों में कही जाती है। राक्षस ग्रह की उपाधि इनको दी गई है। यदि कोई जातक शनि देव को तेल अर्पित करता है और काले रंग के कपड़े पहनकर शनिदेव के मंदिर में जाकर उनकी पूजा अर्चना करता है तो ऐसे में भगवान शनि का आशीर्वाद मिलता है, क्योंकि काला रंग जो है वो शनिदेव को समर्पित है और जो सरसों का तेल है वो भी शनिदेव को समर्पित है। इसलिए शनि शनि का जब भी कोई राशि परिवर्तन होता है या नक्षत्र परिवर्तन होता है या शनि मार्गी होते हैं, शनि अस्त होते हैं, उदय होते हैं, यानी किसी भी तरह का परिवर्तन शनि की स्थिति में हो तो वो बहुत बड़े बदलाव लेकर आता है सभी लोगों के, सभी राशियों के जीवन में। अभी शनि अस्त चल रहे हैं कुंभ राशि में, लेकिन अब 6 मार्च को शनि उदय हो जाएँगे कुंभ राशि में और शनि के उदय होने का मतलब है कि पूर्ण प्रभाव में आ जाना। अभी तक प्रभावहीन थे, अस्त यानी कि अपने प्रभाव देने में सक्षम नहीं थे, लेकिन अब सूर्य से दूरी बनने के कारण शनि जो है वो उदय हो जाएँगे 6 मार्च को कुंभ राशि में ही, और ये उदय होकर सभी राशियों पर प्रभाव देंगे। लेकिन इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं कुंभ राशि की, कि कुंभ राशि के लोगों के लिए शनि का उदय होना, आपकी राशि के स्वामी का आप ही की लगन में बैठकर उदय होना, पूर्ण प्रभाव में आना, किस तरह के प्रभाव अब आपको देना शुरू करेगा, तो ये सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में विस्तार से। इसीलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें और जुड़ जाएँ हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियां मिलती रहती हैं। तो शनि कर्म प्रभावी, कर्मठ बनाने वाला ग्रह है और आपकी राशि के स्वामी भी हैं। और ये इनके बारे में एक फैक्ट है कि कर्मों के अनुसार ही ये फल देते हैं। अगर आप अच्छे कर्म करते हैं तो आपको बहुत अच्छे कर्म मिलेंगे और शनि का आशीर्वाद आपको बड़े अच्छे से प्राप्त होता रहेगा। लेकिन अगर आपके कर्मों में कोई थोड़ा खोट है तब शनिदेव आपको दंड भी देंगे और शनि के उदय होने से बहुत बड़े-बड़े परिवर्तन भी आपको देखने को मिलेंगे। देखिए, शनि का कुंभ राशि में, अपनी राशि में उदय होना और आपकी लगन में उदय होना, ये उन लोगों के लिए बड़ा प्रभावशाली रहेगा जो किसी तरह की न्यायिक प्रक्रिया से जुड़े हुए हैं। यानी आप अगर एक एडवोकेट हैं, आप इस तरह के कार्य कर रहे हैं, न्यायिक प्रक्रिया से जुड़े हैं, तो कई सारे बड़े सकारात्मक बदलाव आपके जीवन में होने वाले हैं, क्योंकि इन चीजों के कारक ग्रह शनिदेव हैं और इन चीजों पर शनिदेव की अच्छी पकड़ है। तो शनिदेव जिस चीज के प्रतिनिधि हैं उस चीज को वो मजबूत करेंगे इस दौरान।
आप मजबूत स्थिति में होंगे। अब बस अपने जो कर्म है उनको आपको सही तरीके से करना है। इसके अलावा जो प्रथम भाव होता है, जो लग्न होती है, उसका क्या होता है, आपके व्यक्तित्व और आप, आपके शरीर पर सबसे अधिक प्रभाव होता है। जो भी ग्रह आपके लगन में विराजमान होगा। तो अब आपको अपने आप पर ज्यादा ध्यान देने की आवश्यकता होगी, अपने व्यक्तित्व के ऊपर आपको ज्यादा ध्यान देने की आवश्यकता होगी। तो एक तो सबसे बड़ी चीज आप ये देखें कि आलस बिल्कुल ना करें, आलस्य को आपको छोड़ना होगा। जो काम आपने सोचा है करने के लिए उसे आप तभी के तभी करने की हिम्मत रखें, उसे कल पर टालने की तो बिल्कुल कोशिश ना करें। और अपनी जो दिनचर्या है उसमें कुछ चीज़ों को शामिल ज़रूर करें, जैसे योग हो गया, मेडिटेशन हो गया, किसी तरह का एक्सरसाइज हो गई, इन चीज़ों को आपको ज़रूर अपनी दिनचर्या में शामिल करना होगा, क्योंकि ये क्या करेगा, आपके मन को और आपके शरीर को ऊर्जावान बनाए रखेगा और इस समय आपको एनर्जी की सख्त आवश्यकता होगी। जितने ज़्यादा आपका मन उज्जवल होगा और ऊर्जावान होगा, उतना ज़्यादा आप अपने काम पर ध्यान दे पाएंगे। आपका जो निजी जीवन है या आपका जो कार्यक्षेत्र यानी पेशेवर जीवन है, उसमें अगर किसी तरह का अहंकार के कारण आप अगर कोई समस्या हो गई थी तो उन सभी समस्याओं का अंत हो जाएगा। आपका अहम भी कंट्रोल में रहेगा और उसकी वजह से जो दिक्कतें हुई वो भी आपकी कंट्रोल में रहेंगी। शनि का लगन भाव में उदय होना आपको जीवन के बहुत सारे पहलुओं में बहुत अच्छे परिणाम देगा। बस आपको एक चीज से बिल्कुल हार नहीं माननी है। एक तो अपने जो प्रयास है ना उनमें निरंतरता बनाए रखनी है, यानी जहां आप काम कर रहे हैं, जहां आप प्रयास कर रहे हैं, उन प्रयासों को कम नहीं होने देना है। अगर अभी आपको रिजल्ट अच्छा नहीं मिला है तो बिल्कुल चुप नहीं बैठना है, उसका रिजल्ट आपको अच्छा जरूर मिलेगा, आपको उस चीज से लाभ की प्राप्ति जरूर होगी। शनि और भी कई चीजों के कारक ग्रह होते हैं, जैसे लेदर हो गया, स्टील हो गया, पेट्रोलियम हो गया, या फिर खनन के उद्योग जो होते हैं, खनन से जुड़ी हुई जो चीजें होती हैं, इनके कारक ग्रह भी शनिदेव होते हैं। अगर आप इस तरह की चीजों से जुड़ा हुआ कार्य करते हैं, खनन जो खोद कर निकाली जाती है, जो खानों में से आती है, तो उन सभी कार्यों में आपको तेजी देखने को मिलेगी अगर आप ऐसे किसी भी काम से जुड़े हुए हैं। स्टील का काम करते हैं, पेट्रोलियम का करते हैं, लोहे का करते हैं, जैसे कि कहा खनन उद्योग, तो उससे जुड़े हुए काम करते हैं जो, उनको बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। और साथ में आपका जो झुकाव है वो अध्यात्म की तरफ भी बढ़ेगा, आपके अंदर धर्म के प्रति आस्था बढ़ेगी, धर्म कर्म में मन लगेगा, पूजा पाठ में आपका मन लगेगा। एक बड़ा अच्छा यहाँ चीज़ें जो है वो बड़ी अच्छी आपके लिए रहने वाली हैं, उत्तम समय आपके लिए कह सकते हैं। इसके अलावा इलेक्ट्रिक चीज़ों का जुड़ा हुआ आप कार्य करते हैं अगर, तो वहाँ भी आपको अपने बिजनेस में कुछ बड़े बदलाव देखने को मिल सकते हैं जो इलेक्ट्रिक चीज़ों का कार्य करते हैं। या आपका कोई गाड़ियों का बिजनेस है और इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ आजकल बहुत ज़्यादा चल रही हैं, उनका आप करते हैं, तो वहाँ भी आपको कुछ प्रॉफिटेबल प्रॉफिटेबल चीज़ें दिखाई देंगी गवर्नमेंट की तरफ से। तो ऐसी चीज़ें हो सकती हैं। आप ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री से जुड़े हुए हैं तो वहाँ आपके आगे बढ़ने के चांसेस बहुत ज़्यादा होंगे जो ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री से जुड़े हुए हैं। अब सोशल मीडिया के थ्रू आप एक इन्फ्लुएंसर हैं, आप सोशल मीडिया पे जुड़े हैं, तो उन लोगों को थोड़ी सी सावधानी रखनी होगी। अपनी बातों में थोड़ा सा आपको सावधानी पूर्वक कार्य करना होगा, क्योंकि किसी ना किसी तरह की नज़रें आपके ऊपर रह सकती हैं और किसी तरह की कानूनी गतिविधियां आपके ऊपर चल सकती हैं कुछ बातों की वजह से, तो उन लोगों को थोड़ा सा यहाँ ध्यान ज़रूर रखना। लेकिन अगर आप गवर्नमेंट काम से जुड़े हुए हैं, राजनीति से आप अगर जुड़े हुए हैं, तो उन लोगों के लिए आगे बढ़ने का ये बहुत अच्छा मौका होगा, जब आप खुद के लिए बड़े बदलाव देख पाएंगे, अपनी मेहनत से आपको आगे बढ़ने के मौके मिलेंगे, आप आगे बढ़ते हुए दिखाई देंगे। ऐसी चीज़ें, ऐसे बड़े-बड़े बदलाव आपको अपने जीवन में देखने को बिल्कुल मिलने वाले हैं। और इसका देखिए, जो कि क्योंकि लगन में बैठे हैं तो सबसे अधिक जो प्रभाव है वो आपके व्यक्तित्व पर होगा। तो बस अपने आप को, अपने व्यक्तित्व को आपको प्रभावशाली बनाकर रखना है। बाकी शनि के जो आशीर्वाद से आपके बहुत से कार्य बनने वाले हैं। अब जैसा कहा, अहम बिल्कुल अपने अंदर ना आने दें, स्वास्थ्य का आप ध्यान रखें और किसी भी चीज़ से पीछे ना हटें। अगर आपका कार्य नहीं बना है, एक बार में नहीं बना है, तो उसको बिल्कुल प्रयास करना है, उसको पीछे नहीं हटना है। जितना आप प्रयास करेंगे और जितना आप नेगेटिव चीज़ों से दूर रहेंगे, उतना अच्छा बेनिफिट आपको देखने को मिलेगा। अब मैं अगर उपाय की बात करूं, किस तरह से आप शनि को बड़ा मजबूत कर सकते हैं, तो देखिए शनि के उदय होने से आप क्या उपाय करें। एक तो ज़रूरतमंद लोगों की मदद करें। अगर आप ये एक चीज़ें अपने जीवन में अपना लेते हैं तो बहुत अच्छा रहेगा। दिव्यांग हो गए जैसे, उनको भोजन देना या फिर कपड़े देना या जो भी आवश्यक चीज़ें होती हैं, वस्तुएं होती हैं, वो आप अगर दान कर देंगे तो ये बहुत उत्तम रहेगा। और शनिवार के दिन शनि मंदिर में तिल के तेल का दीपक जलाना शुरू कर दें, बहुत अच्छा उपाय है। आजीवन भी करें, पूरे वर्ष भर करें तो बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि शनि राशि स्वामी है आपके, तो अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।